Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज का जो हमारा वीडियो है, ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जिन बच्चों ने पीटीटी का एग्ज़ाम दिया है और रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं। तो इस वाले वीडियो में हम बात करेंगे कि पीटीटी में कम मार्क्स पर कौन सा जिला मिलेगा, ऑल राजस्थान लगाने के क्या फ़ायदे हैं, फर्स्ट चॉइस किस तरह मिलेगा, सरकारी कॉलेज कितने नंबर पर मिलेगा, प्राइवेट कॉलेज के क्या फ़ायदे हैं, काउंसलिंग के समय कौन-कौन से ज़रूरी दस्तावेज़ ज़रूरी हैं। तो ए टू जेड जानकारी मैं आपको देने वाला हूं, तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि कम मार्क्स पर कौन सा जिला मिलेगा। मेरी बातों को ध्यानपूर्वक सुनना आप लोग। देखिए गाइस, अगर आप लोग अगर आप लोग कला वर्ग से हैं, ठीक है, अगर आप लोग कला वर्ग से हैं और अगर आपके नंबर 260 प्लस बन रहे हैं या फिर 300 प्लस बन रहे हैं, तो क्या आप लोगों को काउंसलिंग करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए? जी हाँ, आप लोग काउंसलिंग करवाइए, आपको कॉलेज भी मिल जाएगा। ठीक है, देखिए काउंसलिंग कराने के बाद जब आप कॉलेज भरेंगे, कॉलेज भरने के बाद आपको ऑल राजस्थान पर आपको टिक करना होगा। तो राजस्थान में जहाँ पर भी कॉलेज की सीटें खाली होंगी वो कॉलेज आपको अलॉट हो जाएगा। लेकिन ये कंफर्म नहीं है कि 260 प्लस में या 300 प्लस में आपको कौन से ज़िले में कॉलेज मिलेगा। इसकी संभावना बहुत ही कम रहती है क्योंकि नंबर आप लोगों के बहुत ही कम हैं। अगर आपके 260 प्लस या 300 प्लस नंबर बन रहे हैं तो कॉलेज, ये तो मान लीजिए कि आपको दूर कॉलेज मिलेगा, लेकिन कौन से डिस्ट्रिक्ट में कॉलेज मिलेगा इसकी संभावना बहुत ही कम है बता, बता पाना। अगर मान लीजिए कला वर्ग में अगर आपके नंबर 350 प्लस नंबर अगर आपके बन रहे हैं या 330 प्लस नंबर बन रहे हैं तो पास का कॉलेज आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा, आपको आपके डिस्ट्रिक्ट में कॉलेज मिल जाएगा, पास का कॉलेज। ठीक है, उसके लिए देखिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा कॉलेज फिल करने होंगे। मतलब कहने का मतलब ये है कि सबसे पहले जो भी पास के कॉलेज हैं उन्हें आप चूज़ कर लीजिए। ठीक है, उसके बाद जो दूर के कॉलेज हैं उससे कुछ दूरी पर कॉलेज हैं वो कॉलेज आप चूज़ कर लीजिए, आपको कॉलेज बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। ये तो हो गई आपका पहला प्रश्न। ठीक है, सबसे ज़्यादा बच्चों के कमेंट्स ये आते हैं कि और राजस्थान लगाने के फ़ायदे क्या हैं। देखिए नंबर आपके अगर कम बन रहे हैं, चाहे आप साइंस वर्ग से हो या आर्ट्स वर्ग से हो, ठीक है, साइंस वर्ग से हो या आर्ट्स वर्ग से हो, अगर आपके नंबर कम बन रहे हैं तो आपको ऑल राजस्थान आपको लगाना ही होगा। रीजन ये है कि अगर आप मान लीजिए ऑल राजस्थान अगर नहीं लगाएंगे और नंबर, नंबर भी आपके कम है, अगर आप ऑल राजस्थान नहीं लगाएंगे तो आपको कॉलेज नहीं मिलेगा। फ़ायदे नुकसान की यहाँ पर बात नहीं हो रही है। देखिए फ़ायदा तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है, अगर आप बीएड करना चाहते हैं इस साल तो आपको ऑल राजस्थान लगाना होगा। फ़ायदे तो बहुत हैं। अगर आपके मान लीजिए साइंस में अगर आपके नंबर 350 प्लस या फिर 400 प्लस नंबर अगर आपके बन रहे हैं तो 400 प्लस अगर आपके नंबर बन रहे हैं तो आपको पास का कॉलेज बहुत ही आसानी से मिल जाएगा, या 380 प्लस या 390 प्लस नंबर बन रहे हैं तो भी आपको कॉलेज पास का मिल जाएगा। 350 प्लस में तो कॉलेज हो सकता है कि ये मान के चलिए 80% चांस है कि आपको पास का कॉलेज मिल जाए, ठीक है। तो जिन बच्चों के अगर साइंस में 330 प्लस हैं या 320 प्लस हैं तो उन बच्चों को ऑल राजस्थान हर हाल में लगाना होगा। फ़ायदे और नुकसान ये तो बात की बात है। फिलहाल फर्स्ट चॉइस कॉलेज कैसे मिलेगा, देखिए अगर आपके आर्ट्स में 350 प्लस नंबर बन रहे हैं, ठीक है, साइंस में अगर आपके 400 प्लस नंबर बन रहे हैं तो फर्स्ट चॉइस का जो कॉलेज है वो आपको आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। वैसे कॉलेज तो आपको 280 नंबर में मिल जाएगा, 300 प्लस नंबर में मिल जाएगा, लेकिन हाँ अगर आपके नंबर इतने बन रहे हैं तो फर्स्ट चॉइस का कॉलेज आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। प्राइवेट कॉलेज के फ़ायदे क्या हैं? देखिए प्राइवेट कॉलेज के फ़ायदे तो अनेक हैं। पहला फ़ायदा ये है कि अगर मान लीजिए अगर आपको कोई काम पड़ता है, ठीक है, अगर आप कॉलेज नहीं जाना चाहते हैं तो उससे ये फ़ायदा है कि आप एप्लीकेशन लगा के छुट्टी भी ले सकते हैं और एप्लीकेशन लगाने की ज़रूरत भी नहीं है, अब आपका आसानी से बीएड भी हो जाएगा। और उसमें आप लोगों को काफ़ी सुविधा भी मिलती है प्राइवेट कॉलेज में, लेकिन सरकारी कॉलेज में आप लोगों को इतनी सुविधा नहीं मिलेगी। सरकारी कॉलेज की फ़ीस ज़रूर कम है, लेकिन हाँ एक बात है, सरकारी कॉलेज में आपको रूल्स एंड रेगुलेशन जो भी हैं उनका पालन करना होगा। प्राइवेट कॉलेज में आपको सारी चीज़ें आपको मुहैया कराई जाएंगी, जो भी चीज़ें होंगी सारी चीज़ें आपको मुहैया कराई जाएंगी। अगर आप कॉलेज नहीं जाना चाहते हैं उसके भी फ़ायदे अनेक हैं, तो अब वो आपकी मर्ज़ी कि आप प्राइवेट कॉलेज से बीएड कैसे करते हैं वो आपके ऊपर है। सरकारी कॉलेज में जो रूल्स वगैरह जो हैं उन रूल्स का आपको फॉलो करना होगा, ज़ाहिर सी बात है। तो प्राइवेट कॉलेज और सरकारी कॉलेज में ये अंतर है। दूसरी बात, काउंसलिंग के समय कौन कौन से ज़रूरी दस्तावेज आपको ले जाने होंगे, इस पर मैंने फिलहाल वीडियो बना दिया है। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को नहीं देखा है तो हमारे चैनल में जाइए और वीडियो को देख लीजिए। हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट होगी, ठीक है, ध्यानपूर्वक मेरी बातों को सुनना। हाई स्कूल टेंथ की मार्कशीट हो गई, ट्वेल्थ की मार्कशीट हो गई, ठीक है। इसके बाद पीटीटी पीटीईटी का सर्टिफिकेट हो गया, ठीक है, पीटीईटी का सर्टिफिकेट। और इसके बाद जन्म प्रमाण पत्र आपका हो गया, करेक्टर सर्टिफिकेट हो गया, आय जाति और मूल निवास हो गया, एक आईडी प्रूफ हो गई और तीन फोटो। फोटो रिसेंटली में जो आपने फॉर्म फिल किया था पीटीटी का, उसमें जो फोटो आपने यूज़ की थी वही फोटो आपको लगानी होंगी। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, इन्हें अच्छे से कलेक्ट कर लीजिए। पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि आय जाति यानी कि इनकम सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट और डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ये तीन चीज़ें हैं, इन्हें बनवानी होंगी। तो अगर आप लोगों ने आपका बन गया है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि हाँ मैंने आय जाति और मूल, मूल निवास मैंने बनवा लिया है। देखिए मूल निवास जितना भी पुराना हो वो चल जाएगा, इसकी कोई टेंशन नहीं है, जितना भी पुराना हो चल जाएगा, लेकिन आय और जाति ये आपका एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। मैं अपने हर वीडियो में आप लोगों को बता रहा हूँ, आगे आपकी मर्जी है कि आप बनवाते या नहीं बनवाते हैं, क्योंकि आने वाले दिनों में आपको ये दिक्कत हो सकती है एडमिशन में और काउंसलिंग के समय, अगर आप नहीं बनवाते हैं, वो आपकी मर्जी है, आप बनवाते हैं नहीं, क्योंकि आज संडे हो गया और आज ही कल में आप लोगों का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। बुध तक या बृहस्पति तक आप लोगों का इस सप्ताह इस सप्ताह रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, मंडे से लेकर सैटरडे तक हर हाल में रिजल्ट आ जाएगा आप लोगों का, ठीक है। तो किन किन लोगों ने आय जाति और मूल निवास बनवा लिया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आप लोग। एक दिन छोड़कर मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, उसमें जो भी कमेंट्स आए थे आप लोगों के, तो उन सभी कमेंट्स के रिप्लाई मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो देखिए, पहला कमेंट्स आया था, सर ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स को स्कॉलरशिप मिलेगी या नहीं मिलेगी। देखिए इसमें देखिए जनरल हो गया और ईडब्ल्यूएस हो गया। जनरल वालों को और ईडब्ल्यूएस वालों को स्कॉलरशिप नहीं मिलती है, ठीक है। ईडब्ल्यूएस के बारे में क्लियर जानकारी नहीं है कि इन लोगों को स्कॉलरशिप मिलती है या नहीं मिलती है। मैं क्लियर जानकारी करके इसकी जानकारी मैं आपको अपने अगले वीडियो में दे दूंगा। फिलहाल नहीं मिलती है ये मान के चलिए आप लोग। अलीसा जी का कमेंट्स आया, सर पीटीटी फॉर्म में सब्जेक्ट चेंज कर सकते हैं क्या? आज तो तारीख हो गई है कितनी, और डेट जो थी आप लोगों की वो निकल चुकी है। हमारे हिसाब से सब्जेक्ट आपका चेंज हो सकता है, उसमें दिया था कि आप लोग सब्जेक्ट भी जो है वो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ग्यारह तारीख हो चुकी है और अब आप लोग जो हैं अपना फॉर्म करेक्शन नहीं कर पाएंगे। आज तारीख हो गई ग्यारह, डेट निकल चुकी है। अगला कमेंट्स है, सर आर्ट्स से हूँ, पीटीटी में मेरे दो सौ अस्सी नंबर हैं, क्या कॉलेज मिल जाएगा क्या सर फोर इयर्स में? वो तो मिल ही जाएगा, इसमें कोई शक ही नहीं है, पूछने की क्या जरूरत है, मिल जाएगा। अनुज कुमार, पीटीटी काउंसलिंग में एससी में आय प्रमाण पत्र लगाएं कि नहीं? क्यों नहीं लगाओगे भाई, अगर आपको फीस चाहिए तो सत्ताईस हज़ार रुपये जो आप फीस जमा करेंगे अनुज कुमार जी, तो अगर आप सत्ताईस हज़ार रुपये जो फीस जमा करेंगे, अगर आप चाहते हैं कि वो हमारी फीस वापस आ जाए स्कॉलरशिप के रूप में, तो उसके लिए आपको आय प्रमाण पत्र बनवाना होगा। अभी तक क्या आप सो रहे थे क्या? मैं कब से बोल रहा हूँ कि आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र बनवा लो, अभी तक आप क्या कर रहे थे अभी तक? अब मुश्किल है कि आपका बने वक्त पे, क्योंकि पंद्रह दिन का समय लगता है बनने में और आप काफ़ी लेट हो गए और रिजल्ट भी इसी महीने जारी कर दिया जाएगा और हो सकता है कि सॉरी इसी सप्ताह में आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। हो सकता है कि काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है वो अगले सप्ताह से स्टार्ट हो जाए, ठीक है। अभी तक आप सो रहे थे, मेरा ऐसा ही लग रहा है। अब आप पूछ रहे कि आय प्रमाण पत्र बनवाएं या ना बनवाएं, और अभी तक आप क्या कर रहे थे? सो रहे थे आप, छोड़िए, ऐसे लोगों को ज्ञान देना बेवकूफ़ी है। राजकुमार सर, साइंस में तीन सौ तीस ओबीसी ऑल राजस्थान में कॉलेज मिल जाएगा? जी हाँ, हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा आपको कॉलेज, कोई शक नहीं है इसमें। तीन सौ तीस नंबर ठीक ठाक है नंबर आपके, मिल जाना चाहिए मेरे हिसाब से। जी डब्ल्यू एस को भी छात्रवृत्ति मिलती है। जी डब्ल्यू एस ये कौन सी कैटेगरी है भैया मेरे, पर ये बताइए आप लोग, ई डब्ल्यू एस है कि जी डब्ल्यू एस है?
अब देखिए यासीन खान जी ये भी सो रहे थे, तो ये पूछ क्या रहे हैं कि आय प्रमाण पत्र बनवाना है कि नहीं। देखो ये कब से मैं बोल रहा हूँ, अपने हर वीडियो में बोलता हूँ कि आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र और मूल निवास बनवा लीजिए, फिर भी आप लोग ऐसे क्वेश्चंस करते हैं, बड़ा ताज्जुब लगता है। लगभग सात से आठ कमेंट्स आप लोगों के आए थे, तो मैंने सभी कमेंट्स के रिप्लाई दे दिए हैं। अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमसे कमेंट कमेंट बॉक्स में कमेंट्स के जरिए सवाल पूछ सकते हैं। सवाल का जो आपका जवाब है वो अगले वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो छोटा सा वीडियो था आप लोगों के लिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।